जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक नए वीडियो में। आज हम आपको लेकर आए हैं सारनाथ के मिनी जू में, जो कि यहाँ पर सारनाथ मंदिर के पीछे एक छोटा सा चिड़ियाघर है। इस चिड़ियाघर का टिकट इस प्रकार है, आप देख पा रहे हैं बोर्ड पे दिखा लिखा हुआ है, भारत के हर एक प्रत्येक नागरिक का टिकट दस रुपया तथा विदेशी पर्यटकों का टिकट यहाँ पर पचास रुपये लगता है। जो यहाँ बगल में है वही है टिकट काउंटर। अब देख पा रहे होंगे यहाँ कुछ इंस्ट्रक्शन भी दिया गया है बोर्ड के माध्यम से। चलिए हम आपको अब चिड़ियाघर के अंदर लेके चलते हैं। हमने यहाँ से टिकट ले लिया है, अब चलेंगे आगे और दिखाएंगे कि हमें और क्या-क्या इसके अंदर दिखाई देता है। यहाँ से तो यहाँ का वातावरण बहुत ही खूबसूरत और शानदार दिखाई दे रहा है। आप देख पा रहे होंगे हरे भरे पेड़ और खूबसूरत पार्क दिखाई दे रहा है, जिसकी जिसकी सुंदरता बहुत ही कमाल की है। चलिए हम आपको लेके चलते हैं उस चिड़ियाघर के पास। आप देख पा रहे होंगे कि एक जालीनुमा छावनी बनी हुई है। इसमें विभिन्न प्रकार के पक्षियों को कैद की कैद कर कर रखा गया है। आप देख पा रहे होंगे बोर्ड के माध्यम से दर्शाया गया है कि कौन-कौन सी पक्षियाँ यहाँ पर हैं। बहुत ही शानदार है। देखिए वो कौन सा बड़ा सा जानवर है, इसका नाम तो हमें भी नहीं पता है।
कृपया आप देख के बताएं कि कौन सा पक्षी है।
और आप लोगों को इसका नाम पता हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। बहुत ही शानदार व्यू है यहाँ का।
हमें तो नहीं समझ में आ रहा भाई साहब।
देखिए वहाँ पर एक ब्रिज पे एक बड़ा सा पक्षी बैठा हुआ है। चलिए हम आपको अब लेके चलते हैं मिनी मिनी जू का जो सबसे शानदार जीव है उसका नाम है ईमू। ईमू शुतुरमुर्ग की भांति होता है। ईमू दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा पक्षी है। शुतुरमुर्ग के बाद ईमू ईमू ही ऐसा पक्षी है जिसकी वजन तकरीबन पचास किलो के लगभग होता है। इसके अंडे का वजन तकरीबन आठ सौ ग्राम से नौ सौ ग्राम तक होता है। अब देख पा रहे होंगे हमारे सामने वही है ईमू। चलिए हम और आगे आप, आपको लेके चलते हैं और दिखाते हैं कि इस चिड़ियाघर में हम लोगों को और क्या-क्या दिखाई देता है। इस समय गर्मी का मौसम है, फिलहाल सभी जानवर कहीं आड़ में छुपे हुए हैं, इसलिए उतने जानवर दिखाई नहीं दे पा रहे हैं। फिर भी हम आपको पूरी तरह दिखाने का कोशिश कर रहे हैं।
हमारे सामने ही पड़ा है। वो, वो।
देखिए दो ईमू यहाँ पर बैठे हुए हैं और एक यहाँ पर बड़ा सा पक्षी भी बैठा हुआ है। देखिए एक, एक ईमू इधर दिखाई दे रहा है, यह ईमू, ईमू शुतुरमुर्ग की भांति ही दिखाई दे रहा है। देखिए क्या अद्भुत नज़ारा है यहाँ का। वृक्ष पे एक देखिए यहाँ भी बड़ा सा जीव बैठा हुआ है।
शानदार प्लेस है भाई साहब, क्या गजब ही नज़ारा है। छोटा सा ही पार्क है, लेकिन बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है यहाँ का। आप खुद ही देख के जान पा रहे होंगे कितना अद्भुत नज़ारा है। आप देखिए लोगों को बैठने के लिए व्यवस्था भी किया गया है, जिसमें आप आसानी से बैठ सकते हैं।
आगे जाने पर हमें और कुछ पक्षियाँ दिखाई दी, देख पा रहे होंगे। देखिए इसे पक्षियाँ हैं,
इनका क्या नाम है?
तो कोई गाइड होता तो हमें बताता भी और हम हम भी आपको बताते। अब आप लोग अब कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि कौन सा पक्षी है। चलिए हम और आगे लेके चलते हैं।
यहाँ पर एक मोर भी दिखाई दे रहा है। चलिए हम आगे आपको लेके चलते हैं जिस तालाब में मगरमच्छ को रखा गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं घड़ियाल वहाँ पर पानी में दिखाई दे रहा है। यहाँ पर तीन, तीन घड़ियाल हैं यहाँ पर। जहाँ पे वो लोग घड़ियाल हैं वहाँ का पानी भी बहुत गंदा है। चलिए हम और आगे लेके चलते हैं और दिखाते हैं कि और आगे हमें क्या दिखाई देता है। अभी हम पहुँच चुके हैं एक ऐसे जानवर के पास जिसको शायद ही आपने पहले कभी देखा हो, जिसका नाम है शाही। भारतीय शाही एक रात्रिचर जीव है जिसका वज़-, वजन तकरीबन 11 से 18 किलोग्राम तक होता है और इसकी लंबाई 28 से 35 इंच तक होती है। यह एक स्तनधारी जीव है। इसका, इनका शरीर बाल की कई परतों से ढका रहता है। इनका बाल कांटेनुमा होता है और खतरा होने पर ये अपने कांटेनुमा संरचना को खड़ा कर देते हैं। ये अपनी सुरक्षा स्वयं ही कर लेते हैं। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर 8-9 शाही हैं। यह जीव देखने में बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। अब देख पा रहे होंगे कैसे शांत स्वभाव से बैठे हुए हैं इस जाली के अंदर। क्या सीन है भाई साहब, आप देख पा रहे होंगे। देखिए कितना शांत है ये पूरा चिड़ियाघर, क्योंकि अभी मॉर्निंग का टाइम है। हम अभी मॉर्निंग के टाइम में ही यहाँ पर पहुँच चुके हैं, इसलिए यहाँ पर अभी भीड़ नहीं है। अगर आप 11 या 12 बजे के टाइम आते हैं तो यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा भीड़ दिखाई देगी। यहाँ पर विदेशी पर्यटक भी आते रहते हैं। जो भी महात्मा बुद्ध टेम्पल घूमने आते हैं वो लोग यहाँ भी आते हैं। आप देख पा रहे होंगे बगल में ही एक खूबसूरत तालाब है। आप इसमें बोटिंग का भी आनंद ले सकते हैं। देखिए कितना अद्भुत प्लेस है। और यहाँ इसी पार्क में आपको कुछ हिरन भी दिखाई देंगे। आप देख पा रहे होंगे हमारे सामने वो सभी हिरन हैं। चलिए हम और आगे आपको लेकर चलते हैं और दिखाते हैं कि और हम यहाँ पर क्या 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 देखने को मिलता है। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर पैडल बोटिंग की भी व्यवस्था है। मात्र सौ रुपये के चार्ज से आप दस मिनट की पैडल बोटिंग भी कर सकते हैं।
देख पा रहे होंगे कितना खूबसूरत नज़ारा है। यहाँ पर काला हिरन और बारहसिंगा भी है, लेकिन इस समय मौसम सही नहीं है, इसलिए सभी छुप कर बैठे हुए हैं। एक तो गर्मी का समय है, आप देख पा रहे होंगे पूरा का पूरा चिड़ियाघर सन्नाटा पसरा हुआ है चारों तरफ, ना ही कोई जीव दिखाई दे रहा है, ना ही कोई आदमी दिखाई दे रहा है। फिर भी हम लोग यहाँ पर आए हैं। चलिए हम और आगे देखते हैं। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर जो पार्क बना हुआ है उसको बहुत खूबसूरत तरीके से तैयार किया गया है। देख पा रहे होंगे चारों तरफ हरियाली है, बहुत ही अद्भुत दृश्य है। चलिए और आगे लेके चलते हैं और देखते हैं कि और क्या हमें दिखाई देता है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जिराफ का एक बोर्ड में चित्र बना हुआ है, लेकिन यहाँ पर जिराफ है नहीं। चलिए हम और आगे आपको लेके चलते हैं। आप देख पा रहे होंगे रेलिंग यहाँ कितना खूबसूरत है और रेलिंग के मध्य में आपको पानी भी देखने को मिल रहा होगा। चलिए हम अब आप पहुँचे हैं फिर से यहाँ पे टिकट मिलता है। अब हम आपसे मिलेंगे अगले वीडियो में अगले लोकेशन पर। अगर हमारी वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर साथ ही लाइक शेयर और कमेंट करें।